आजादी के सात दशक बाद आज समय का चक्र एक बार फिर घुमा है।
जो मुस्लिम पक्ष के तरफ से फाइल किए गए थे उन सबको खारिज कर दिया।
हमें यकीन है, यकीन है, यकीन है कि हर मस्जिद मस्जिद की जगह पर है, किसी मंदिर को तोड़कर मस्जिद इस्लाम में नहीं बनाई जाती।
मस्जिद के अंदर लिखा है ज्ञानव्यापी मस्जिद कैलेंडर है, और जब कैलेंडर को उठाया जा रहा है तो उसके नीचे स्वास्तिक के चिन्ह मिल रहे हैं। केस कि मुस्लिम इस्लाम नहीं है और आप कहीं भी नमाज पढ़ सकते हैं, और आप देख रहे हैं कहीं भी नमाज पढ़ी जाती है।
मस्जिद इस्लाम का एसेंशियल पार्ट नहीं है।
बाबरी मस्जिद को सब्र किया गया है, अब हम सड़कों पर लड़ने के लिए तैयार हैं।
क्या कारण है कि mathura की कृष्ण जन्मभूमि में वहीं पे आपको मस्जिद बनानी है?
मुस्लिम पक्षों का तो एक ही खेल है उनका कि किसी तरह से इस मामले को लिंगर ऑन करना है, उनके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है।
हम तो मुस्लिम भाइयों से भी कहना चाहते हैं कि अपने मुगल शासकों की भूल के निशान, पाप की निशानी को यहाँ से हटा लें।
नमस्कार, देश नहीं झुकने देंगे में बहुत बहुत स्वागत आप सभी का। मैं हूं आपके साथ aman chopra. 31 दिन का इंतजार, मतलब 31 दिन बाद एक और अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है। दूसरी ओर तीन सौ चौवन साल बाद, तीन सौ चौवन साल बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा विवाद यानी कि ज्ञानवापी विवाद छह महीने में सुलझने जा रहा है। छह महीने में टाइमलाइन सेट की जा चुकी है कोर्ट की तरफ से, यानी कि ज्ञानवापी विवाद भी मुक्ति मार्ग पर है। तीसरी ओर mathura में शाही ईदगाह के सर्वे के आदेश आ चुके हैं, आप सभी जानते हैं। यानी जो जगह है 100 करोड़ हिंदुओं के लिए सबसे बड़ा तीर्थ है, साढ़े तीन सौ सालों से देश की विवादित जगहें हैं, देश में धर्म की राजनीति का मुख्य केंद्र है, वो जगह विवाद से मुक्त होने के रास्ते पर है। इसके अलावा इस चीज को समझिएगा जो अब बताने जा रहा हूं। इलाहाबाद हाईकोर्ट के ऑर्डर से ज्ञानवापी को 1991 प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट से एक तरीके से मुक्ति मिल गई है। जी हां, इस आदेश में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने जो सबसे बड़ी बात कही है वो ये है कि इस 1991 प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट में पूजा स्थान या धर्म को या धर्म स्थल को उसके स्वरूप को परिभाषित नहीं किया गया है, उसका मूल स्वरूप क्या है, लेकिन किसी स्थान का धार्मिक चरित्र क्या है ये सिर्फ ट्रायल से ही तय हो सकता है। यानी कि 1991 प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट जो बताता है कि आजादी के बाद जो भी धार्मिक स्वरूप है वो नहीं बदलेगा, बिल्कुल ठीक बात। कोर्ट ने कहा कि स्वरूप क्या है वो ट्रायल से तय होगा और ये कोई डेटरेंट नहीं है कि उस पर बहस नहीं हो सकती है, कि उस पर आगे नहीं बढ़ा जा सकता है। Quote unquote Allahabad high court. शुरुआत करेंगे, मेरे साथ विष्णु जैन है, आप सभी जानते हैं, जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए। इस लड़ाई को शुरुआत से लेकर अंत तक अभी तक लड़ते आ रहे हैं। विष्णु भाई बहुत बहुत स्वागत, आज आपने समय निकाला हमारे लिए। हाजी खान साहब हैं, तालियां बजती रहे भाई। हाजी भाई बहुत बहुत स्वागत। साजिद रशीदी जी हैं, रशीदी जी बहुत बहुत स्वागत। नवल किशोर दास और प्रोफेसर संगीत रागी सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद समय निकालने के लिए। सबसे पहले विष्णु भाई मैं आपसे शुरू कर रहा हूं। मैं सबसे पहले ना आपसे विष्णु भाई ये समझना चाह रहा हूं, क्योंकि जब भी हम इस तरह की बहस करते हैं या जब भी इस तरह का सवाल उठता है तो एक सवाल पलट कर पूछा जाता है कि आप क्या संविधान का सम्मान नहीं करते अमन जी? हम पूछते हैं ऐसा क्यों? कहा जाता है कि भाई 1991 प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट जो है वो एक तरीके से मेरी नजर में वो बुरा लगेगा कुछ लोगों को, वो मेरी नजर में देवद्रोह कानून है, वो देवद्रोह कानून है और वो मंदिरों की धारा 370 है। वो एक तरीके से देव स्थानों की धारा 370 है कि वो मंदिरों को कोई छू नहीं सकता है जो हमारे तीर्थ स्थान है, क्योंकि वो 1991 प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट है। आज ये पूरा देश आपको सुन रहा है, मुझे बताइए 1991 प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट पर इलाहाबाद हाईकोर्ट की टिप्पणी या ऑर्डर क्या एक नजीर बनेगा बाकी दूसरे देव स्थानों के लिए, और ऑर्डर क्या है 1991 प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट का? विष्णु जैन ध्यान से सुनिएगा आप सभी। विष्णु जैन,
देखिए, एक वकील होने के नाते जब ये मुकदमों पर रिसर्च की गई तो एक सबसे जिसे कहते हैं जो अंजुमन इंतजामिया का जो मस्जिद कमेटी है उनका फ्रंट लाइन डिफेंस ये था कि ये मुकदमे आगे नहीं बढ़ सकते हैं क्योंकि ये प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट से बाधित हैं। और आपने बिल्कुल सही कहा कि इस तरह की लड़ाइयों के लिए एक तरह से एक मैंडेट है, एक तरह से एक चेक है कि आप इस तरह की लड़ाइयों को आगे नहीं बढ़ा सकते। उसका इंपैक्ट क्या है, उनका लाइन ऑफ डिफेंस ये था कि आप कोर्ट नहीं जा सकते, ट्रायल नहीं कर सकते, एविडेंस नहीं लीड कर सकते हैं।
ठीक,
और हमने जब इसका रिसर्च किया तो लीगल इंटरप्रिटेशन के माध्यम से रिसर्च करके निकाला कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट में धार्मिक स्वरूप जो शब्द यूज्ड है, रिलीजियस कैरेक्टर, उसको डिफाइन नहीं किया गया है। और धार्मिक स्वरूप क्या होता है इसके लिए मुकदमे फाइल हो सकते हैं और कोर्ट में उसके लिए एविडेंस लीड की जा सकती है। आज ये पूरा बहुसंख्यक समाज इस देश के लीगल सिस्टम से सिर्फ इतना मांग रहा है कि हमें कोर्ट में केसेस फाइल करने दीजिए और तर्कों के आधार पे, एविडेंस के आधार पे हमें हमारा केस प्रूव करने दीजिए। जब ये सारी बातें रेस की गई तो पहले आपको ये बहुत लंबी लीगल लड़ाई है अमन जी, इसको अप्रिशिएट करिएगा। 1991 में मुकदमा फाइल हुआ, मुकदमा डिसमिस किया गया इस ग्राउंड पे कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट से बाधित है। हिंदू समाज डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में गया, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने 1997 में हमारे पक्ष में फैसला दिया और कहा प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट से बाधित नहीं है। 1997 में अंजुमन इंतजामिया इलाहाबाद हाईकोर्ट गई, 1998 में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने इस मामले पे स्टे लगाया। 25 साल तक ये मामला इसी मझधार में उलझता रहा कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट से बाधित है कि नहीं है, और इलाहाबाद हाईकोर्ट ने अब ऐतिहासिक फैसला देते हुए कहा है कि ये case places of worship act से बाधित नहीं है, धार्मिक स्वरूप तय करने के लिए आप केसेस फाइल कर सकते हैं। इसका अर्थ यह है कि अब जो एएसआई की रिपोर्ट आई है और जितनी हिस्टोरिकल और डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है वो हम कोर्ट में फाइल करेंगे और तर्कों के आधार पर और फैक्ट्स के आधार पर प्रूव करेंगे कि ज्ञानव्यापी एक मस्जिद नहीं है, वो हमारा मंदिर परिसर है जिसको गलत ढंग से मस्जिद के रूप में उपयोग करने का काम किया जा रहा है।
दो सवाल, दो सवाल विष्णु जैन, क्योंकि एक और सवाल मैं आपसे ले रहा हूं। दो सवाल। 1991 प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट कहता है कि धार्मिक स्वरूप स्थल का नहीं बदला जा सकता, मंदिर है तो मंदिर, मस्जिद है तो मस्जिद, यही कहता है 1991 places of worship act.
exactly,
जो इलाहाबाद हाईकोर्ट का ऑर्डर है वो यह, the religious character of a place of worship can only be determined in a trial based on a documentary and oral evidence.
yes,
Religious character cannot be confined in limits of verbal terminology. मतलब स्वरूप नहीं बदला जाएगा, बिल्कुल ठीक बात है, जो मंदिर है मंदिर, जो मस्जिद है मस्जिद, लेकिन वो मंदिर है या मस्जिद, स्वरूप क्या है वो तय कोर्ट करेगा, ट्रायल से होगा, यही मतलब है इसका।
करेक्ट, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। और इसको अगर एक सरल भाषा में समझाना चाहूं, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट और यहां पे उन तरहों की बात हो रही है जहां पे किसी मंदिर को आप मस्जिद के रूप में उपयोग कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ज्ञानव्यापी के केस में जो पश्चिमी दीवार है वो आज भी चीख चीख के कह रही है कि एक हिंदू मंदिर का भग्नावशेष है।
हाँ, वो मंदिर नुमा है।
जो तीन गुंबद है उसके नीचे हिंदू मंदिर के कटे हुए शिखर हैं, जो वजू टैंक है उसमें शिवलिंग है जिसकी जांच नहीं कराई जा रही है, जो वहां पर दीवालें हैं उसके ऊपर ज्ञानव्यापी कैलेंडर, मस्जिद कैलेंडर लिखा हुआ है, मस्जिद के अंदर लिखा है ज्ञानव्यापी मस्जिद कैलेंडर है, और जब कैलेंडर को उठाया जा रहा है तो उसके नीचे स्वास्तिक के चिन्ह मिल रहे हैं, व्यास जी के तहखाने से कटी हुई मूर्तियां मिल रही, संस्कृत के श्लोक मिल रहे हैं, पिलरों पर घंटियां मिल रही हैं, हिंदू मंदिर को और हिंदू जो देवी देवताओं की मूर्तियां हैं उसको चैनी हथौड़ी से तोड़ के उसको भंजन किया गया है, उसके सबूत मिल रहे हैं। तो इस तरह के परिसर को आप मस्जिद नहीं कह सकते हैं, वो एक मंदिर परिसर है। और यही बात कोर्ट ने कही है कि वो एविडेंस में ट्रायल में तय किया जाएगा।
ठीक, साजिद रशीदी, अब आपका पक्ष कोर्ट की टिप्पणी पर। साजिद रशीदी,
दो तीन बातें समझने की हैं इसमें। सबसे पहली बात ये ये है कि उन्नीस सौ इक्यानवे का जो एक्ट है उसमें एक चीज़ और मेंशन है कि जो अपीलें किसी भी मजहबी मकाम के लिए दायर हैं वो सब रद्द कर दी जाएंगी और आगे कोई अपील इस पर सुनवाई किसी मज़हब पर, मजहबी मकाम पर नहीं होगी।
ठीक है,
ये भी उन्नीस सौ इक्यानवे में मेंशन है। लेकिन किन वजूहात पर कोर्ट ने जो है ये ऑर्डर दिया है वो कोर्ट समझेगा उसको। लेकिन कोर्ट ने ये सच में डिफाइन किया, जो आपने पढ़ा भी है, कि उसके स्वरूप को नहीं बदला जाएगा। जांच है, जांच कर लीजिए, जांच में कोई बाधित नहीं होना चाहता। लेकिन मैं एक चीज़ कहना चाहता हूँ जो साफ तौर से हिंदुस्तान ने और पूरी दुनिया ने देखा है। बाबरी मस्जिद मामले में एक झूठ गढ़ा गया और सैकड़ों साल तक उसको बोला गया, दो तीन झूठ, एक नहीं कहूँगा दो तीन झूठ। एक झूठ ये गढ़ा गया कि मंदिर तोड़कर मस्जिद बनी। एक झूठ ये गढ़ा गया कि उन्नीस सौ उनचास में मूर्तियां प्रकट हो गई, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने बाकायदा अपने जजमेंट में ये कहा कि मंदिर तोड़कर मस्जिद नहीं बनी और उन्नीस सौ उनचास में मूर्तियां गलत तरीके से रखी गई। कोर्ट ने यह भी कहा कि उन्नीस सौ बानवे में मस्जिद को इलीगल तरीके से तोड़ा गया और जो लोग इस कॉन्स्पिरेसी में शामिल हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। ये अलग बात है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने या निचली अदालतों ने उन तमाम मुलजिमान को बरी कर दिया ये कहकर कि इनके लिए पर्याप्त सबूत नहीं है, ये अलग चीज़ है। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, एक नया झूठ अब शुरू हो गया Gyanvapi के लिए कि साहब ये मस्जिद औरंगज़ेब ने बनवाई है। औरंगज़ेब ने ये मस्जिद बनवाई नहीं। हिस्ट्री ये बताती है कि ये मस्जिद अकबर के टाइम से भी पहली है। तो यब नाम के एक बहुत बड़े बुजुर्ग हुआ करते थे जिनको हम अल्लाह वाले कहते हैं, उन्होंने ये मस्जिद बनवाई। और अकबर ने जिस वक्त दीन इलाही शुरू किया उसने अपना ये केंद्र बनाया और दीन इलाही का मतलब ये था कि चारों धर्म, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई मिलाकर उसने एक धर्म का आयोजन किया, धर्म बनाया। उसने तमाम तरह के चिन्ह, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, उस अपने दफ्तर में, जैसे हर आदमी लगाता है अपनी पार्टी के डंडे झंडे अपने दफ्तर में लगाता है, तो दीन इलाही के नाम पर उसने जो है वहाँ पर उस मस्जिद को चूँकि मरकज़ बनाया था तो वहाँ उन चीज़ों को लगाया। तो अगर वो चीज़ पाई जा रही है तो इससे ये तो साबित नहीं होता कि साहब मंदिर तोड़ के मस्जिद बनी है। दूसरे, अभी विष्णु शंकर जैन ने कहा कि पश्चिमी दीवार ये चीख कर कह रही है, जो वहाँ पर पूजा होती थी वो सौ मीटर की दूरी पे वो जगह है जहाँ पर पूजा होती थी, जिसको बैन किया था मुलायम सिंह की गवर्नमेंट में, वो सौ मीटर की दूरी पे है, वो मस्जिद की पश्चिमी दीवार पे है ही नहीं।
जी जी,
ये जानबूझकर इस तरह के झूठ बोले जा रहे हैं हिंदुस्तान के सीधे साधे मेरे भाइयों को, हिंदुओं को वरगलाने के लिए, ताकि एक ऐसा माहौल बिल्डअप किया जाए जैसे उन्नीस सौ बानवे में हुआ था कि लोगों ने कोर्ट को छोड़कर दम और बल के ताकत पे जो है बाबरी मस्जिद को तोड़ दिया।
ठीक है, ठीक, ठीक रशीदी जी,
ऐसे ही एक माहौल फिर क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है जो बिल्कुल गलत है।
ठीक है रशीदी जी, ठीक है रशीदी जी, मैंने आपको बीच में नहीं टोका, मैं आगे बढ़ूंगा, पहले के कमेंट ले लेता हूं, फिर क्रॉस क्वेश्चनिंग बाद में हो जाएगी। आ, संगीत रागिया, मैं आपके पास आ रहा हूं। आपने सुना एक झूठ गढ़ने की कोशिश की जा रही है, जो विवाद अयोध्या पर खत्म हो जाना था उसको अब काशी मथुरा तक ले जाया जा रहा है। फिर इसकी भी गारंटी नहीं कि काशी और मथुरा में रुका जाएगा, फिर आगे कहा जाएगा, फिर तो चालीस हजार मंदिर है। अभी उत्तर प्रदेश के भी कई मस्जिद हैं, उनके भी सर्वे का ऑर्डर आ गया है। तो लड़ाई कब रुकेगी? जो साजिद रशीदी कह रहे हैं कि झूठ गढ़ा गया और भोली भाली जनता को बरगलाया गया, ये बात अलग है भी क्या कोर्ट भी उस वो कोर्ट को भी बरगला दिया गया जो कोर्ट ने सर्वे का ऑर्डर दे दिया, वो सवाल बाद में, लेकिन आप आप जवाब दीजिए संगीत रागी जो साजिद रशीदी ने कहा।
देखिए, झूठ तो यहाँ से शुरू होती है जब आप कहते हैं कि दीने इलाही के कारण जो एक नया धर्म अकबर के समय चलाया गया था और इसीलिए सारे धर्मों के समन्वय को लेकर के ध्यान में रखते हुए ये सब प्रतीक चिन्हों को गढ़ा गया था। इससे बड़ा कोई बाहियात चीज़ और इससे बड़ा कोई झूठ चीज़ हो ही नहीं सकता है। लेकिन तर्क है, तर्क करने वाले तर्क करेंगे अपने लिए। अब किसी और अन्य मस्जिद में इसी प्रकार का दीन इलाही का क्यों नहीं ऐसा प्रतीक चिन्ह मिल जाता है? जहां हिंदू मंदिर है, आपको दीन इलाही वहीं पर तय करना है। इस देश के जामा मस्जिद थे, जरा जामा मस्जिद में अकबर के समय हो जाता या बाद में हो जाता, किसी अन्य मस्जिद में हो जाता, दीन इलाही के सारे प्रतीक सारे मंदिरों के प्रतीक मस्जिदों में भी लाई जाती, तब तो ये बात तर्क समझ में आ जाता। लेकिन एक कुतर्क है, इसको हम कहते हैं बिहार और उत्तर प्रदेश के, पूर्वी उत्तर प्रदेश की भाषा में गलथेथरी, कि आपके पास तर्क नहीं है, तथ्य नहीं है, लेकिन फिर भी कुतर्क आप करने जा रहे हैं। देखिए, दक्षिण के जितने मंदिर हैं उसमें अधिकांश मंदिर सुरक्षित हैं और एक से एक आपको मंदिर मिलेगी। विज्ञान की दृष्टि से देखेंगे, सौंदर्य कला की दृष्टि से देखेंगे, वास्तुशास्त्र की दृष्टि से देखेंगे, एक से अद्भुत अद्भुत आपको मीनाक्षीपुरम से लेकर के एक से एक आपको आ, मंदिर मिल जाएंगे।
जी।
उत्तर भारत में आपको मंदिर सारे ध्वस्त कर दिए, क्योंकि इस्लाम जहां जहां गया दूसरे पंथ और दूसरे संप्रदायों के जो पूजा स्थल थे उसको ध्वस्त करता गया। और ये कोई भारत के अंदर हुआ नहीं हुआ, ये पूरी दुनिया में और जहां जहां इस्लाम गया, ये मैं फिर दावे के साथ कह रहा हूं।
तो रागी जी फिर माफी के साथ फिर तो फिर साढ़े चालीस हजार मंदिरों का सर्वे कराएंगे क्या?
सारे, एक मिनट, मैं अपनी बात पूरे मुझे खत्म कर दिया मेरे, नहीं नहीं सुनिए, मेरे बीच को, बीच में बातों को मत टोकिएगा, बाद में आप कीजिएगा।
नहीं मतलब हाँ बोलिए बोलिए।
इसीलिए हिंदू समाज ने कहा था, जब मंदिर की लड़ाई शुरू हुई तो मंदिर की लड़ाई शुरू हुई तो हिंदू समाज ने कहा था ये हमारे तीन बड़े आराध्य हैं, भगवान शिव, भगवान कृष्ण और भगवान राम।
ठीक,
ये तीनों जगहें इस्लामिक आक्रांताओं और उनके उनके पुरोधाओं को वहीं पर मस्जिद खड़ी करने की जगह बनी, जहां एक भगवान राम का जन्मदिन, जहां भगवान कृष्ण का है।
नहीं तो मस्जिद शिफ्ट थोड़ी ना हो सकती है, ये भी तो तर्क दिया जाता है ना।
सुन लीजिए, मस्जिद तो शिफ्ट की जाती है होटल बनाने के लिए, कोई जरूरी नहीं है कि मस्जिद में भगवान के मंदिर में पूजा होती है, लेकिन मस्जिद तो होटल बनाने के लिए आपको आप चले जाइए। यही तो आडवाणी जी ने अपनी रथ यात्रा के समय ये किया था। मूल बात क्या है, उस समय भारत के संतों का और भारत के हिंदू समाज का संकल्प था। ये कोई भारतीय जनता पार्टी का संकल्प नहीं था, ये कोई विश्व हिंदू परिषद का संकल्प नहीं था, ये भारत के संतों का संकल्प था कि हमें जितने हमारे चालीस हजार मंदिर तोड़े गए हैं वो सारे मंदिरों का पुनरुद्धार होना चाहिए, हम उसे प्राप्त करेंगे। बात बनते बनते यहां तक आई कि कहा गया था, जैसे दुर्योधन के साथ कृष्ण लेकर के गए थे कि अच्छा ठीक है, तुम नहीं दे सकते हो हस्तिनापुर का राज, हिस्सा नहीं दे सकते हो, पांच गांव तो दे दो। उसने कहा हम पांच में सुई की तिनके के बराबर भी नोक की जमीन नहीं दूंगा। वही कुरुक्षेत्र की तरफ ले जाता है और यहीं से शुरुआत होता है कि भगवान राम के मंदिर के लिए भारत के हिंदू समाज को सत्तर साल तक आजादी के बाद भी लड़ना पड़ा और आज भी लड़ा।
ठीक।
मैं एक बात और जोड़ा देना चाहूँ, उन्नीस सौ इक्यानवे का जो पूजा स्थल विधेयक जो पास करके एक्ट बनाया गया, वो हिंदुओं के साथ ही नहीं, इस देश के साथ, संस्कृति के साथ विश्वासघात था।
ठीक।
ये देशद्रोह से कम नहीं था। उस समय की कांग्रेस पार्टी ने हिंदू समाज के साथ विश्वासघात किया था और दुर्भाग्य है कि हिंदू समाज उसके बावजूद भी चुप रहा, सहनशीलता में रहा।
हो, ठीक, मेरे साथ
आज मैं विष्णु जैन और इनकी पूरी टीम को बधाई देता हूं कि तमाम अवरोधों के बाद इन्होंने कम से कम खड़ा होकर के हिंदू गौरव का मान बढ़ाया।
हाजिक, लेकिन एक शब्द मैं जोड़ देता हूं, वो देशद्रोह की जगह अगर देवद्रोह कानून कह दे तो शायद थोड़ा सा समझ में आ सकता।
नहीं, मैं देवद्रोही कहना चाहता था, सॉरी, बिल्कुल बिल्कुल देवद्रोही मैं कहना चाहता।
वो देवद्रोह हो, हाँ देवद्रोह, देशद्रोह नहीं, वो देवद्रोह, मंदिरों की धारा 370। हाजिक भाई, जो सवाल अभी संगीत रागी ने पूछा, ज्ञानवापी मस्जिद ठीक या मंदिर, अभी नहीं पता, अब तो सर्वे से पता लगेगा, लेकिन फिर भी उस मस्जिद से, मतलब एक तरफ आपकी आस्था ज्ञानवापी एक मस्जिद, दूसरी तरफ हिंदुओं की आस्था कि वो वो जन्म स्थान, मतलब वो जैसे श्री कृष्ण जन्म स्थान mathura में, वहां प्रभु राम जन्म स्थान, वहां भोले महादेव जो प्रकट हुए, जो नंदी जो है महादेव शिवलिंग मुखी है, तो जन्म स्थान नहीं बदला जा सकता, अगर मैं गलत नहीं हूं। हाजिक भाई, जहां पैदा हुए होंगे वो तो वही जगह रहेगी, आप अपना घर शायद बदल सकते हैं, शिफ्ट कर सकते हैं।
अगर मैं गलत हूं मुझे रोकिएगा। जन्म स्थान, जैसे मैं कहीं पैदा हुआ या विष्णु भाई कहीं पैदा हुए या आप हाजिक भाई कहीं पैदा हुए, जन्म स्थान नहीं बदला जा सकता, ठीक? घर बदला जा सकता है, शिफ्ट किया जा सकता है, ये नहीं हो सकता क्या हाजिक भाई? वो जन्म स्थान है, इसमें तो कोई संशय नहीं है। अयोध्या प्रभु राम, mathura श्री कृष्ण, इसमें तो कोई संशय नहीं हाजिक भाई।
देखिए अमन जी, बात यह है कि हिंदुस्तान जो हमारा है, जब आज़ाद हुआ हिंदुस्तान, तो हिंदुस्तान की आज़ादी में हिंदू और मुसलमान सारों ने इस लड़ाई को लड़ा। हम ये कहते हैं कि जब हमारे देश का संविधान, हमारा सुप्रीम कोर्ट जब अपनी अदालत में फैसला कर रहा है राम मंदिर पर, तो वो ये कह रहा है, सत्तानवे पेज पे कहा है, ये वकील साहब हैं, पढ़ें उसको देखें, कि हम 400 साल 500 साल पुरानी मामलात को आज सॉल्व नहीं कर सकते, क्योंकि दुनिया का इतिहास जब देखा जाता है और भारत का इतिहास देखा जाता है, और भारत में जब मुसलमान नहीं आए थे उससे पहले का इतिहास जब देखा जाता है, तो जब हिंदू राजाओं के बीच में लड़ाई होती थी तो एक राजा दूसरे राजा को हरा देता था, तो उसके आराध्यों के मंदिर तोड़ दिए जाते थे। महमूद गजनवी ने जब सोमनाथ का मंदिर तोड़ा तो अमरपाल राजा उनके साथ पाँच हजार फौज लेके उस मंदिर को तोड़ने में था। ये रही हमारे देश के इतिहास की। रही मस्जिद, मस्जिद के अंदर आपके माध्यम से आपके व्यूवर्स के मुझको बताना चाहते हैं कि मस्जिद चाहे वो औरंगजेब बनाए, बाबर बनाए या कोई और बनाए, किसी भी मस्जिद में ना हिंदू किसी भाई का हमारा पैसा लग सकता, ना किसी मंदिर की प्रॉपर्टी लग सकती, ना उसका मलबा लग सकता। ये झूठे तथ्य हैं इतिहास।
संगीत रागी ने बोला तीन है, अयोध्या, काशी, mathura, फिर आगे ना लड़ाई चली जाए, फिर कल को फिर चालीस हजार मंदिरों की बात ना होने लग जाए। फिर जो अभी संगीत रागी जी ने कहा कि कितने मंदिरों को तोड़कर मस्जिदें बनाई गई, फिर ये वाली मस्जिद की दीवार भी मंदिर नुमा, वो वाली मस्जिद की दीवार भी मंदिर नुमा, फिर सर्वे होते रहेंगे देश के अंदर।
अमन जी, अमन जी एक बीच में हस्तक्षेप कर देना चाहता हूँ।
हाँ
हिंदू समाज अब बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। वो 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 मैं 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 कह रहा हूं, मैं नेता नेता
आग लगाने को तैयार है, देश में आग लगवाने के लिए तैयार हैं आप, इन हमारे नौजवानों के मुस्तकबिल आप तबाह करने के लिए तैयार हैं।
सर, अगर लगनी होती ना तो कोर्ट से फैसला ना होता होता। हाजिक भाई, हाजिक भाई, अगर
आप एजुकेटेड आदमी, आप प्रोफेसर, आप देश को जोड़ने की
प्लीज
हाजिक भाई,
बात कीजिए। अगर
व्यक्तिगत टिप्पणी मत करें।
नवल किशोर दास, अच्छा एक मिनट, ऐसे नहीं, नवल किशोर दास, नवल किशोर दास
कोर्ट फैसला करेगा उसे मानना होगा देश के लोगों को।
मैं मैं बस 10 सेकंड में 10 सेकंड में अपनी बात खत्म कर दूं।
वो बहुत देर से वेट कर रहे हैं। अच्छा बोल लीजिए जल्दी से, फिर विष्णु आ रहा हूं
देखिए देखिए कल मध्य प्रदेश में यदि कोई बहुत अच्छा श्रद्धा स्थल है, यदि वहां पर तोड़ करके बनाया गया है, सरस्वती जी का जो मंदिर कहा जाता था, यदि वहां मस्जिद भोजशाला में यदि मस्जिद खड़ी कर दी जाए, वो तो मुद्दा उठेगा ही उठेगा।
मैं उसी, अरे वो भी उठेगा।
हिंदू समाज बिल्कुल करेगा, हम कौन रोक
अब अयोध्या, काशी, mathura,
अरे सर, आज डेमोक्रेसी आज कैसे उठ जाएगा?
देगा उसको?
जब बादशाह थी उन्होंने छीना, जब पड़ गया, जब और आप में बहुत फर्क अंतर है।
ठीक। चलिए अब नवल किशोर दास, अब अब नवल जी, हाजिक भाई रुकिए ना, नवल जी, नवल जी, नवल जी बताइए, ये थमेगा कब?
देखिए अमन जी, ऐसा है,
मतलब ये अयोध्या, काशी, mathura, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, ये तो फिर चलता रहेगा ना नवल जी।
सुनिए, हमने तो, मैंने कहा नहीं, जितने हमारे प्रमुख मंदिर थे सबकी सूची दी गई थी, कब तोड़ा, किसने तोड़ा, कैसे तोड़ा। फिर भी हमने कहा चलो भाईचारा बना रहे, भाईचारा बना रहने के कारण तीन मांगे थे, mathura, काशी और अयोध्या। ये तीन समझौते पे मांगे गए थे बाहर। अब तो हम प्रमाण पे ले रहे हैं ना, अब किसी की दया पर नहीं बन रहा है, राम मंदिर बन रहा है तो प्रमाणित होकर बना। अभी पूछे कैसे कहाँ जन्मे, पढ़ो ना ऋग्वेद, आप पढ़िए ऋग्वेद में वैष्णव खंड, उसमें मिल जाएगा आपको कि सरयू से पश्चिम की ओर इतना कदम चलिए वहां पर राम जन्म पैदा हुआ था। पढ़ो तो सही, आप एक किताब से बाहर ही नहीं निकलना चाहते हो, उसी किताब को पलटते रहते हो, और पढ़ो ना कुछ और कुछ
अरे तुल, तुलसी,
एक एक करके, वो आपके बीच में नहीं बोले
पढ़ो पता लग जाएगा। हम कोई अप्रमाणित बात नहीं करते हैं। कोर्ट ने केवल आंखें बंद करके निर्णय नहीं दे दिया, प्रमाण के साथ में बन रहा है।
विष्णु जी, फिर उसके बाद आप।
काशी का उद्घाटन होगा वो भी प्रमाण पर होगा। हाँ, यदि आप मान लेते, भाईचारे के सर पे मान लेते कि तीन हम आपको दे रहे हैं, तो हो सकता है हम तीन हजार और तीस हजार की बात नहीं करते। अब बात प्रमाण पर है, अब साक्ष्य पर है।
नहीं, नहीं हो सकता है उन तीन मंदिरों की जगह नवल भाई, हो सकता है, मैं एक सुझाव, हो सकता है उन तीन मंदिरों की जगह तीस हजार मस्जिदें शायद हिंदू भाई बनवाते, उन तीन की जगह तीस हजार मस्जिदें शायद हिंदू भाई बनवाते।
जा सुनिए सुनिए पवन जी, नहीं नहीं वो अलग विषय है, वो भाईचारे का विषय है। भाईचारा निभाया नहीं गया,
अरे एक तो बनवाई
एक मिनट ना,
निभाया नहीं गया।
नहीं सर आज तक,
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट,
अभी भी
आज तक हजार साल
एक मिनट,
लोग धमकी दे रहे हैं,
में एक तो
एक मिनट,
अभी
बनवाई नहीं, आप तीन हजार
जी जी
अभी धमकी दे, अभी लोग
कैसे बना लेते?
जी जी,
कमाल की बात करते
धमकी देते हैं,
हाँ हाँ, आ रहा हूं, आ रहा हूं।
हो।
बना लो बाद में हम तोड़ देंगे। हम क्या ऐसे हाथ बंद पीछे खड़े रहेंगे तुम तोड़ दोगे? क्या है तमाशा? आप कानून की बात करते हो, संविधान की बात करते हो, सीसे पर संविधान नहीं मानेंगे, तीन तलाक पे नहीं मानेंगे, हलाला पे नहीं मानेंगे, जनसंख्या पे नहीं मानेंगे, मंदिर की बात आएगी तो संविधान मानेंगे। साहब हम तो पक्के नागरिक हैं, कानून को मानते हैं। तो फिर कानून को मानते हो तो साक्षी पर चलने दो। फिर क्या है, हमने भाईचारे पे तीन मांगे तो नहीं मिले, तो अमन जी तीन हजार नहीं तीन लाख पर भी बुलडोजर चलाना पड़ेगा तो चलेगा, साक्ष्य के आधार पर चलेगा, क्योंकि लड़ाई कानून की है। अब तो जहां जहां मंदिर के साक्ष्य मिलेंगे जो होगा होगा।
विष्णु जैन, एक जो एक जो तर्क बाद में दिया जाता है कि भाई मस्जिद शिफ्ट नहीं हो सकती, ठीक। अब चूंकि वहां पर आस्था रशीदी जी की, हाजिक भाई की, मुस्लिम पक्ष की वो ज्ञानवापी मस्जिद है, वो mathura में शाही ईदगाह मस्जिद है। आपकी नजर में जो नंदी हैं वो मस्जिद मुखी कैसे हैं? वहीं पर फिर महादेव है, शिवलिंग है। उसी तरह शाही ईदगाह में श्री कृष्ण जन्म स्थान है, ये दावा है। मुझे समझाइए, क्या मस्जिद शिफ्ट नहीं की जा सकती? क्योंकि जन्म स्थान तो शिफ्ट नहीं हो सकता, मैं जब पैदा हुआ हूं वो थोड़ी ना बदल जाएगा। क्या मस्जिद शिफ्ट नहीं की जा सकती? सवाल का परिप्रेक्ष्य है 1994 इस्माइल फारूकी केस, जिसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा था 1994 में एक मस्जिद इस्लाम धर्म के अभ्यास का अनिवार्य हिस्सा नहीं है।
यस यस एग्जैक्टली, बिल्कुल सही कहा आपने।
क्या मैं गलत हूं?
और ये बात सुप्रीम कोर्ट में राम मंदिर के केस में रेज हुई थी और राजीव धवन साहब ने इसमें आठ महीने तक बहस की थी और कहा था इसको लार्जर बेंच को भेजा जाए।
यस।
सुप्रीम कोर्ट ने लार्जर बेंच को भेजने से रिजेक्ट कर दी इस मांग को और कहा ये जो फाइंडिंग है एब्सोल्युटली करेक्ट है।
क्या फाइंडिंग क्या थी समझाइए एक बार यहां पर सबको।
फाइंडिंग यही है कि मस्जिद जो है वो इस्लाम में एसेंशियल रिलीजियस प्रैक्टिस नहीं है, आप नमाज कहीं भी पढ़ सकते हैं।
ये सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट कि मस्जिद मस्जिद इस्लाम का एसेंशियल पार्ट नहीं है,
ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला है 1994 का इस्माइल फारूकी का केस कि मुस्लिम इस्लाम नहीं है और आप कहीं भी नमाज पढ़ सकते हैं और आप देख रहे हैं कहीं भी नमाज पढ़ी जाती है, बहुत जगह नमाज पढ़ी जाती है, उसके लिए मस्जिद के yes quote unquote, yes quote unquote Supreme Court.
quote unquote supreme court, quote unquote supreme court. एक मिनट, इनके बाद आप बोलेंगे।
और उसके बाद मैं एक बात और कहना चाहता हूं, यहाँ पे अभी आ, रशीदी जी ने और यहाँ पे भाई साहब ने बात कही कि जो बादशाहों ने किया उन्होंने उस समय छीन लिया, तो भैया जो उस समय उन्होंने छीन लिया आज हम उसको लीगल प्रक्रिया से वापस लेने जा रहे हैं। आज इस देश में उस समय बादशाहों की हुकूमत थी, उन्होंने छीन लिया, आज इस देश में कानून की हुकूमत
बीच में नहीं, बीच में नहीं
बौद्धों के मंदिर जो तोड़ दिए गए उन्हें भी ले लोगे,
सर आज
हाजिक भाई, ऐसे नहीं होगा।
जैनियों के पुष्पा मित्र ने जो तोड़ दिए वो भी लोगे आज के नहीं लोगे कोर्ट के एतबार से?
हाजिक भाई, रशीदी जी भी, हाजिक भाई ऐसे बीच में नहीं, ऐसे बीच में नहीं, एक मिनट, ऐसे बीच में नहीं बोलेंगे आप।
आज इस देश में
एक मिनट, मैं नहीं चाह रहा लड़ाई हो, आराम से बात करेंगे। रशीदी जी के पास जाना, बीच में नहीं बोलेंगे आप, डर लग रहा है मुझे पता है आपको,
नहीं, कोई झूठ गलत गलत बात
आज इस
लेकिन
हमें कोई डर नहीं है।
देश में अमन जी, आज इस देश में कानून की हुकूमत है और कानून की हुकूमत के माध्यम से सारे काम किए जा रहे हैं।
ठीक है सर, आ रहा हूं। विष्णु जैन,
अब अगर कानून में आप भी आइए, आपको न्योता है कि आप आइए, अपनी बात तर्कसंगत कोर्ट में रखिए और कोर्ट अगर उसके आपके पक्ष में फैसला देगा तो स्वागत है। पर मैं ये पूछना चाहता हूं आज सबसे मूल सवाल कि क्या कारण है कि भोजशाला में हमारी मंदिर के अंदर जो यज्ञ कुंड है उसमें थूका जा रहा है, संस्कृत की ऋचाएं मिटाई जा रही हैं? क्या कारण है कि कुतुब मीनार में आज भी लिखा हुआ है कि 27 जैन मंदिर और हिंदू मंदिर को तोड़ के यहां से कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद बना दी गई? क्या कारण है कि राम मंदिर में बाबर ने 1528 में वहां पे राम मंदिर को ढा दिया? क्या कारण है कि ज्ञानव्यापी में आपने हमारी मंदिर परिसर को
बाबर गया ही नहीं है, क्या झूठ बोलवा रहे हैं आप? बाबर तो गया ही नहीं है,
अरे बाबर प्रेमी
एक मस्जिद के रूप में
कभी नहीं गया
रुक जाइए
यूज कर लिया?
बाबर।
ना प्रभु,
क्या ये झूठा सत्य है, झूठ बोल रहे
क्या कारण है अमन भाई? अमन
आपको बाबर
हैं ये।
भाई क्या कारण है?
बाबर नहीं गया, मीर बाकी ने, मीर बाकी ने बनाई है, बाबर ने नहीं बनाई।
अमन भाई क्या कारण है? अमन भाई क्या कारण है?
गलत झूठ वाले
हाजिक खान
क्या कारण है कि ज्ञानव्यापी में शिवलिंग के ऊपर वजू किया जा रहा है और जिद है कि वहीं पे वजू किया जाएगा?
झूठा बयान कर रहे हैं, झूठी बातें करते हैं।
क्या कारण है कि mathura की कृष्ण जन्मभूमि में वहीं पे आपको मस्जिद बनानी है? क्या कारण है कि टीले वाली मस्जिद में जो लक्ष्मण टीला था उसको आपने टीले वाली मस्जिद के रूप में प्रयोग कर दिया? और ये तो उसी तरह से हुआ कि कोई आज एक घर में घुस आए और उसके बाद जब वापस लेने की बात आए तो कहे कि आप हम तो गलत घुसे थे, पर एक या दो कमरे की बात करिए, बाकी दस कमरे की बात ना करिए। अब इस देश के संवैधानिक इंडिया में सारों के ऊपर बात होगी, चालीस हजार मंदिरों की बात होगी जिन्होंने आपने हमारी मंदिर तोड़ के आपने उसको मस्जिद के रूप में कन्वर्ट किया है, उसको कोर्ट के माध्यम से लेने का काम करें।
नहीं, लेकिन हाजिक भाई एक मिनट, एक मिनट, वैसे वो बाबर के खिलाफ बोल रहा है, आपको क्यों दर्द हो रहा है?
नहीं बात दर्द नहीं, गलत बयानी करा रहे हैं, झूठ बोलवा रहे हैं आप, बेवजह झूठा
रुक जाइए एक मिनट, आ रहा हूं। पहले रशीदी जी बोलेंगे, रशीदी जी
और एक बात और,
प्रचार करा रहे हैं।
समझाइए ना, पहले साजिद रशीदी
एक बात और,
झूठा
बोलेंगे।
एक बात और,
प्रचार मत कराओ, देश का माहौल
अरे
साजिद रशीदी, एक बात और कहना चाहता हूं अमन जी, एक बात और कहना चाहता हूं, एक लास्ट कमेंट है मेरा अमन जी, मेरा एक लास्ट कमेंट है
खराब मत कराओ। हम अभी भी कह रहे हैं दिनेश का कोर्ट जो फैसला करेगा उसे इन सबको मानना होगा,
कोर्ट का ही तो आदेश
सर
लेकिन झूठा प्रचार
अमन जी, मेरा एक
ऐसा है, एक मिनट मैं
से कुछ नहीं होगा।
लास्ट कमेंट है, एक लास्ट कमेंट है।
आ रहा हूं, विष्णु भाई आ रहा हूं। आप जो कहते हैं ना सांप्रदायिक सौहार्द मत बिगाड़िए, माहौल मत खराब करिए, माहौल ठीक रखने की जिम्मेदारी सिर्फ एक पक्ष की थोड़ी ना है सर,
जानते हैं।
यही तो उन्नीस सौ
आपकी भी
मैं एक बात
अड़सठ
है ना। तो फिर
अमन जी, मैं एक
में फैसला हुआ,
शांत रहिए ना,
बात कहना चाहता हूं अमन जी,
तलवार लेकर के भागो, माला
शांत रहिए ना।
अमन
mathura में उन्नीस सौ
लेकर
विष्णु
अड़सठ में
जी दो बात, दो
जैन फिर साजिद रशीदी,
फैसला हुआ, उन्नीस सौ अड़सठ में फैसला हिंदू मुसलमानों के बीच में हुआ।
बातें कहना चाहता हूं। साजिद रशीदी जी ने एक बात कही,
तेरह एकड़ में से ढाई एकड़ दे दी उन्हें और
ठीक, दे दे कहां से,
एक अमन जी मैं एक बात कहना,
ग्यारह एकड़ इधर आई।
राम
ये ये
अरे दे दी
मंदिर का
हुआ,
अमन जी एक बात
क्या दे दी,
ये नहीं मानना चाहते,
कहना चाहता हूं,
चलिए हो गया,
सुप्रीम कोर्ट के
अमन जी एक बात कहना चाहता
हमारे मंदिर के एक इंच
चलिए
फैसला मानना नहीं
भूमि
अब इसमें
चाहते।
किसी का
इसमें ऑडियो
हूं, अमन जी एक बात कहना
नहीं लेंगे हम।
दे दीजिए, इसमें ऑडियो, इसमें ऑडियो, फिर मैं रशीदी जी आ रहा हूं।
चाहता हूं। साजिद रशीदी जी ने एक बात कही कि अकबर ने दीन इलाही बनाया और वहां पे सारे धर्मों का वहां पे एक केंद्र बनाया। तो ये बताइए कि अकबर ने एक ऐसा सिस्टम बनाया था कि जो शिवलिंग है उसके ऊपर वजू किया जाए? अकबर ने ऐसा सिस्टम बनाया था कि जहां मां श्रृंगार गौरी का मूल स्थान है वहां पे कब्रें बना दी जाए और वहां
सबकी नवाबों ने बनाई है, अकबर बाद में आया है। क्या बात करते हो, तेरहवीं
आपका ऑडियो
श्रृंगार गौरी को
सदी में बनी है मस्जिद,
नहीं जा रहा सर, इसमें ऑडियो
बाहर फेंक दिया जाए।
तेरहवीं सदी में बनी है मस्जिद।
आज हम ऐसे एक ऐसे युग में जी रहे हैं जहां पे हिंदू समाज अपने देश में मां श्रृंगार गौरी की चौखट में पूजा कर रहा है, ये मानते हो कि हमारे आराध्य हमारे ईश्वर अंदर है।
झूठा प्रचार करते रहो। टोडरमल ने उसने डेवलप किया, मान सिंह ने। आप उनकी तौहीन कर रहे हो, उन आराधों की, उन आराधों की तौहीन कर रहे हो।
ऐसा ऐसा धर्म, ऐसा धर्म अकबर ने बनाया।
और ये बराबर कंटिन्यूअसली बोलते रहेंगे क्योंकि ये नहीं चाहते हैं कि मेरी बात जाए।
वो इतने पावरफुल है कि औरंगज़ेब, अकबर सबको।
रशीदी साहब बिल्कुल सही बात है, धार्मिक स्वरूप नहीं बदलना चाहिए। 1991 प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट, स्वरूप क्या है ये तो पता लगाना पड़ेगा। ज्ञानवापी मस्जिद है या मंदिर है ये पता तो लगाना पड़ेगा। उसके लिए सर्वे, और सर्वे की मांग को खारिज करना, इसके पीछे क्या तर्क? नंबर एक। नंबर दो, सर्वे की रिपोर्ट को पब्लिक ना करने के पीछे का क्या तर्क? ये दो सवाल है। साजिद रशीदी, बीच में मत बोलिएगा कोई। रशीदी साहब
देखिए देखिए मैं अपनी बात यहाँ से शुरू करता हूँ। संगीत राय के ही चले गए, मैं उनसे बात करता।
जी।
उन्होंने कहा कि साहब जामा मस्जिद में क्यों अकबर इलाही के चिन्ह नहीं मिलते? उनको शायद ये जानकारी नहीं हो, प्रोफेसर हैं जेएनयू में, उनको ये जानकारी नहीं कि अकबर का ज़माना कब था और शाहजहाँ का ज़माना कब, शाहजहानी मस्जिद जामा मस्जिद कब बनी है, वो तो बहुत बाद में बनी है, उनको यही पता नहीं है कि मैं बोल क्या रहा हूँ। दूसरी बात, उन्होंने दीन अकबरी का जो मरकज़ था, अब ये तो है नहीं कि अपनी पार्टी के या अपने धर्म के चिन्ह जगह जगह दूसरों की जगह पर लगाता फिरता है आदमी, ऐसा तो होता नहीं है। कांग्रेस पार्टी का दफ्तर है तो वो अपना चिन्ह लगाएगा, बीजेपी पार्टी का दफ्तर है तो वो अपना चिन्ह लगाएगा, ऐसा तो नहीं कांग्रेस की जगह भी जाके ठोक देगा कि भाई ये ऐसा होगा, ये होता नहीं है। तो दीन अकबरी का जो मरकज़ था, जो केंद्र था, उसने वहाँ वो चिन्ह लगाए, क्योंकि उस वक्त अपोज कर दिया गया मुसलमानों की तरफ से, दीन इलाही को माना नहीं गया, इसलिए वो सीमित होकर रह गया और वहीं का वहीं आगे चलकर दफन भी हो गया। अकबर के ज़माने तक था, अकबर के बाद दीन इलाही को किसी ने नहीं माना। नंबर दो, अभी आपने पूछा कि भाई स्वरूप जो का तो रहेगा, उसमें सर्वे होना चाहिए नहीं होना चाहिए। मैंने पहले भी कहा सर्वे हो जाए, हमें कोई ऐतराज़ नहीं है, कोई ऐतराज़ नहीं है।
बहुत बढ़िया,
लेकिन सवाल ये है कि सर्वे से पहले देखिए, जब भी किसी मुजरिम को आप पकड़ते हैं, जब तक कोर्ट उस पर जुर्म साबित ना कर दे उसको मुजरिम तो नहीं कहा जाता।
बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक,
जब तक कोर्ट ये फैसला ना दे दे कि ये कृष्ण जन्म स्थान है, तो आप उसको कैसे कह सकते हैं कृष्ण जन्म स्थान है?
ठीक।
आस्था आपकी अपनी जगह है।
हम्म,
आप फिर मैं हवाला दूंगा बाबरी मस्जिद केस का, क्यों क्यों नहीं कह सकते?
तो उसको शाही ईदगाह भी नहीं कह सकते फिर, क्योंकि अभी तय नहीं है ना, सर्वे से पता लगेगा फिर।
नहीं नहीं नहीं, वो तो तय है, वहां तो नमाज हो रही है।
नहीं, वो कैसे तय हो गया फिर?
एक मिनट, दूसरी बात, मैं बार बार इस बात को कह चुका हूं कि ये मस्जिद औरंगजेब ने बनवाई ही नहीं।
हम्म,
जो लोग नहीं जानते उनको या तो हिस्ट्री का पता नहीं, या जानबूझ के बाबरी मस्जिद की तरह झूठ गढ़ा जा रहा है। तीसरी बात, अभी नवल किशोर जी ने कहा कि ऋग्वेद में लिखा हुआ है कि पश्चिम की तरफ जो है इतने कदम पर राम जी का जन्म स्थान है। सुप्रीम कोर्ट ने जब जजमेंट दिया, सुप्रीम कोर्ट ने सारी चीज़ें कहने के बाद ये कहा कि मेरा एक अधिकार है 142, ये विशेष अधिकार कोर्ट का होता है। उसने आस्था पर फैसला नहीं सुनाया, टाइटल सूट था।
बिल्कुल, वो टाइटल सूट था।
उसने कहा कि मैं अपने विशेष अधिकार को इस्तेमाल करते हुए जगह रामलला को देता हूं, तो फिर यहां आस्था कहां रह गई?
नहीं, बिल्कुल, ये तो बात है कि एक मिनट नवल नवल जी मैं बोल रहा हूं, देखिए वो राम जन्मस्थान है तो रशीदी जी भी मानते हैं, वो जमीन के टुकड़े की लड़ाई थी बेसिकली, वो टाइटल सूट था।
आस्था यहां कहां रह गई? नहीं नहीं नहीं, आप गलत गलत कोड मत कीजिए, गलत कोड मत कीजिए।
नहीं नहीं, वो तो अब राम जन्मस्थान है उस पर कोई संशय थोड़ी ना है,
जन्म सर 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 सुनिए, सर
ये
वो टाइटल सूट
सुनिए, फिर गलत कोड कर दिया।
जानते हैं साहब पर मानते नहीं है।
था वो।
आप मेरी बात सुनिए, अगर उसको राम जन्म स्थान माना जाता तो सुप्रीम कोर्ट भी तो कहता ना।
सर वो राम जन्म स्थान है या नहीं है, इसकी तो लड़ाई नहीं थी, इसकी तो लड़ाई ही
नहीं माना सुप्रीम कोर्ट ने, नहीं माना सुप्रीम कोर्ट ने।
वो लड़ाई
नहीं थी रशीदी जी।
सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि मैं अपने विशेष अधिकार को इस्तेमाल करते हुए ये जगह रामलला ट्रस्ट को देता हूं,
जमीन की लड़ाई थी,
हाँ,
जमीन जमीन दी है,
बात खत्म हो गई।
बट वो जन्म स्थान है
आप उस
पर जन्म तो वही हुआ,
या नहीं है इसकी तो लड़ाई थी ही नहीं, वो तो कोई संशय है ही
ये बात तो आप मानते हैं। अच्छा
जन्म की
नहीं,
सुनिए, ये
लड़ाई नहीं थी,
वो टाइटल सूट
बात तो आप
टाइटल
की लड़ाई थी,
मानेंगे,
सूट जमीन का था,
वो तो आप
देखिए सुनिए,
लड़ाई जमीन की थी।
जानते हैं रशीदी जी, वो टाइटल सूट था।
आप ये बात तो मानेंगे, अरे मेरे भाई सुन तो लीजिए, ये बात तो आप मानेंगे, जब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि मंदिर तोड़कर मस्जिद नहीं बनी, ये तो आप मानेंगे कि
हाँ विष्णु जी,
हाँ
झूठ था कि मंदिर तोड़कर मस्जिद बनी है,
नहीं तो मंदिर के अवशेष क्या कर रहे थे नीचे,
नीचे क्या करें, नीचे खंबे क्यों
ये नहीं मानोगे?
मंदिर के अवशेष
मुड़े,
मानना पड़ेगा ना।
क्या कर रहे थे?
नहीं
कमंडल क्यों निकला,
Temple like structure, temple
नहीं नहीं,
बराह की मूर्ति कहाँ से आ
like
ऐसा
गई,
structure, quote unquote.
कहीं जजमेंट में नहीं है,
स्वास्तिक कहाँ से आ गया,
अच्छा अब विष्णु जी नहीं है, नहीं है, नहीं है क्या
ऐसा कहीं जजमेंट में नहीं है कि हमें,
मैं यहाँ पे एक बात कह
जजमेंट में?
बल्कि ये कहा गया कि हमें ऐसे अवशेष नहीं मिले कि मंदिर तोड़कर मस्जिद
ठीक ठीक,
आज भी
बनी हो,
अच्छा फिर भी दे दी रामलला
रखे हैं।
साफ कहा सुप्रीम
को, ठीक है।
मैं उस
कोर्ट ने,
अब एक मिनट नवल जी, एक मिनट, पहले विष्णु जैन कोर्ट का जजमेंट का बताइएगा, फिर मैं नवल जी आ रहा हूं, फिर हाजी भाई आ रहा हूं, एक एक करके।
चीज मैं उस चीज पे मैं उस मैं उस चीज पे मैं उस चीज मैं उस चीज पे टाइम नहीं वेस्ट करना चाहता हूं जो ऑलरेडी डिसाइडेड हो चुकी है और
क्योंकि सच है।
हाँ एक मिनट, एक मिनट, हाँ ठीक।
जो एक्ट ऑन जो एक्ट अपॉन हो रही है, क्योंकि अभी मैं यहाँ पे अगर सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट से डिबेट करूंगा तो 10 मिनट लग जाएंगे, तब भी जो मैं समझाऊंगा वो नहीं समझेंगे।
रशीदी भाई सवाल यह है जो शायद हर कोई जानना चाहता है कि अगर आप लोग सच्चे हैं, ठीक, अगर सच नहीं छिपाना तो फिर सर्वे की रिपोर्ट पब्लिक करने से क्यों घबराना?
हम्म, हम्म।
पता लग जाएगा ना आप सही होंगे, हो सकता है आप सही हो, हो सकता है विष्णु जी गलत हो, हो सकता है विष्णु जी सही हो, आप गलत हो, लेकिन सच सबके सामने तो आए, रिपोर्ट पब्लिक तो हो, पता तो लगे। जो लोग कह रहे हैं कि नहीं पब्लिक नहीं, उन्हीं को डर है ना कि कहीं ना कहीं यहां मंदिर मिल गया शायद नीचे। नहीं रशीदी जी आप बोलिए, फिर मैं अजय जी और नवल भाई आपके पास आऊंगा।
दे, देखिए देखिए अमन भाई, एक चीज़ समझ लीजिए, हम बिल्कुल कॉन्फिडेंट हैं। हम इसलिए कॉन्फिडेंट हैं कि बाबरी मस्जिद केस का फैसला हमारे सामने है, ये हमारी हमारी आस्था की जीत है। जो कोर्ट ने कहा कि मंदिर तोड़कर मस्जिद नहीं बनी और झूठ की पराजय, सुन लीजिए, सुन देखिए बीच में मत बोलिए, सुन लीजिए सुन लीजिए।
ऐसी जीत अयोध्या मथुरा में भी, काशी मथुरा में ना हो जाए सर। जी जी अच्छा बोलिए बोलिए बोलिए, बिल्कुल बिल्कुल
मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, ये एक चीज़ कहकर कि साहब सर्वे की रिपोर्ट को मैं नहीं कह सकता, वो इतने पन्नों में है, कैसे हो जाए। मैं ये कहना चाहता हूँ, जब तक कोर्ट उसको पब्लिक करने के लिए ना कहे, ये कर भी नहीं सकते, कर भी नहीं सकते।
गलत है, ये गलत है, मैं बता रहा हूं।
सुन लीजिए भाई साहब, मैं बीच में बोला नहीं भाई, भाई मैं बीच में बोला नहीं, फिर बीच में बोल रहे हैं, देखिए नहीं
इन्होंने इन्होंने पढ़ा नहीं, अगेंस्ट the record बात कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने 4 अगस्त को फैसला पढ़िए, 4 अगस्त का सुप्रीम कोर्ट ने
सर, वो गैग ऑर्डर है,
भाई, मैं बीच में नहीं
सुप्रीम कोर्ट ने मना किया था,
वो गैग
बोला ना,
नहीं नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने
तभी
मुझे बोलने दीजिए
मना किया
नहीं नहीं आप
ना, ये बीच में गलत है ना, मैं इनके बीच में तो नहीं
था सील कवर में फाइल करने से। सील कवर में फाइल किया गया, उसके खिलाफ
नहीं नहीं वो
बोला।
कोर्ट में सुनवाई होने
अरे
ठीक है।
वाली है।
सुन लो मेरे भाई,
आपने कहा है कि सील कवर में रखा जाए, आप चाहते हैं कि नहीं
साजिद रशीदी, रशीदी जी आपकी जानकारी के लिए आपको भी
मैंने
खुले।
पता होना चाहिए वो सर
मैंने सच बोल दिया,
आप सुप्रीम कोर्ट का 4 अगस्त का ऑर्डर पढ़
रशीदी जी र,
मैंने सच बोल दिया तो देखो
लीजिए।
नहीं नहीं
कितनी,
नहीं नहीं, आप
साजिद रशीदी आपको नहीं पता है,
सुन लो मेरे भाई, सुन तो लो यार।
आप ऐसा नहीं है कि आप सही बोल रहे हैं, आप
वो सीलबंद लिफाफे में दिया रिपोर्ट।
अरे आप बोल रहे हैं मैं सुन रहा हूं,
अगेंस्ट the record बात कर रहे हैं, अगेंस्ट the record बात कर रहे हैं।
चलिए
मेरी तो सुन लीजिए।
4 अगस्त का ऑर्डर पढ़िए सुप्रीम
चलिए चलिए
अच्छा मेरी तो सुन लीजिए,
कोर्ट का।
चलिए साजिद रशीदी,
एक मिनट, मैं इनसे सवाल पूछ
आप बोल रहे हैं मैं सुन रहा हूं।
हाँ बोलिए बोलिए,
देखिए
लूं एक, मैं इनसे सवाल पूछ,
वो सीलबंद लिफाफे में दिए सर,
सच इतना ही कड़वा होता है,
अरे इनका सच,
हाँ वो सीलबंद लिफाफे में,
सच इतना ही कड़वा होता है
इनका सच जो है वो
सच
कि
बहुत
इसलिए सामने भी आने
वकील
कड़वा है,
तो
दिया जा रहा।
भी वकील भी
मीठा होता है, कड़वा
रशीदी भाई का सच
आपे
नहीं होता।
बहुत कड़वा है
से बाहर चला जाता है।
चलिए
सच तो
और वो
सुनिए,
साजिद
कड़वाहट
मीठा होता है,
रशीदी,
झेल रहे हैं हम लोग।
अब सुनिए यार, मेरी बात सुन लो।
रशीदी भाई का सच बहुत कड़वा है और वो कड़वाहट झेल रहे हैं हम लोग।
<laughs>
चलिए हाँ बोलिए साजिद रशीदी,
तो कड़वा नहीं मीठा होता है।
यार मेरी सुने, आप सुनिए, मैं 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 सिर्फ एक आज आपके चैनल पे एक ऐलान करके जा रहा हूं और इसको लिख लीजिएगा, हिस्ट्री के सुनहरे अल्फाजों में लिखा जाएगा।
फिर मैं हाजिक भाई आ रहा हूँ, नवल जी आ रहा हूँ। अच्छा, ठीक,
जैसे बाबरी मस्जिद के केस में झूठ साबित हुआ, ज्ञानवापी में भी ये झूठ साबित होने वाला है कोर्ट के द्वारा। कोर्ट को आपने माना, हमने माना कोर्ट को, हमारे खिलाफ फैसला आया फिर भी हमने माना।
कोर्ट के फैसले का इंतजार किया, गलती की। जी हाजिक, हाजिक खान, फिर नवल जी। हाजिक खान, हाजिक खान, मस्जिद शिफ्ट नहीं हो सकती क्या किस एक आराध्य के जन्म स्थान के लिए?
दे, देखिए हमारे संदिग्ध मस्जिद जो एक बार एक
उनके लिए वो जन्म स्थान है, आपके लिए कोई दूसरी मस्जिद। गलत नहीं बोल रहा हूं मैं, एक एक शब्द ध्यान से बोल रहा हूं। <coughs> आपके लिए वो कोई एक दूसरी मस्जिद है, है और उनके लिए वो जन्म
अब सुनिए,
ऐसा है ही नहीं ना।
स्थान है। बताइए हाजिक भाई।
आप जबरदस्ती कहलवाना चाहते हैं कि जन्म स्थान है,
आ, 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 यहाँ जितने बैठे,
नहीं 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 है क्या है? अब मैं
जबरदस्ती कहलवाना चाहते हैं
अरे एक
आपको साबित थोड़ी ना
जन्म स्थान है।
मिनट मैं
करूंगा, मैं साबित करूंगा आपके सामने,
कोर्ट ने नहीं माना उसको, कोर्ट ने ही नहीं माना उसको,
आ, अरे अरे
मैं साबित करूंगा आपके सामने।
कोर्ट ने ही नहीं माना उसको।
हम ये कह रहे हैं कि
भाई आप कह
जी
जन्म स्थान हमारा आपका, यहाँ जितने बैठे हिंदुस्तान दिल्ली में जितने रह रहे हैं, जन्म स्थान सारे लोगों का हुआ है, खाली उनका ही नहीं हुआ, सारे दुनिया के इंसानों का जन्म।
रहे हैं
और जितने हम सब बैठे हुए हैं यहाँ और दिल्ली में जितने रह रहे हैं, वो अपने घर बेच के चले आए, जन्म स्थान बेच के चले आए, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं।
किनका?
और रही
अच्छा, जन्मस्थान बदल सकता है ये आप बोल रहे हैं,
तो क्या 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 बेकारी बात की जाती है?
मैं ये तमाम लोग यहाँ दिल्ली में रह रहे हैं,
कुछ
तो फिर मक्का
अपने मकान बेच दिए,
कुछ भी
मदीना की लड़ाई क्यों लड़ रहे हैं?
जहाँ बैठे
फिर मक्का
कुछ भी कुछ
रहते थे, जन्म स्थान की क्या
मदीना को लेकर कोई ऐसी
भी बोलते रहो।
हैसियत है, क्या हैसियत है
बात करेगा? फिर
अरे वो
जन्म?
कैसी बातें
सऊदी में
क्या कुछ बोलते रहो?
कर रहे हैं आप,
है, हिंदुस्तान की बात करो ना।
अरे
कैसी
क्यों वहां की बात क्यों
आप इंडिया की बात,
बातें कर रहे हैं आप?
नहीं करेंगे?
आप
देखिए, इसका मैं
आप सऊदी की बात
वहां क्यों
इंडिया की बात
कर रहे हैं,
जवाब नहीं
नहीं करेंगे? वहां
रही बात
देना चाहता हूं।
पाकिस्तान चले जाते हैं,
क्यों नहीं बात
अभी हम
अगर मैं इसका
करेंगे?
एक
जवाब दूंगा
दुबई चले जाते हैं,
एक मिनट एक मिनट एक
तो
आप
बात
सर तन से
मिनट।
हिंदुस्तान की
जुदा के नारे लग
करेंगे ना,
बात करो ना।
जाएंगे।
क्यों नहीं बात करेंगे?
अरे संजीव राजी साहब कह रहे
अमन जी,
हम
थे कि
मैं ये कह रहा हूं कि इनको यहीं पे
हिंदुस्तान में रह रहे हैं, हिंदुस्तान की बात
दुनिया में
रोक दीजिए,
करो।
इंडोनेशिया मलेशिया में तीन हजार मंदिर हैं,
क्योंकि अगर इसका मैं जवाब दूंगा तो सर तन से जुदा के नारे लग जाएंगे।
आप हज करने जाते हो, तो नहीं पूछा वहां क्या है?
इंडोनेशिया मलेशिया में तीन हजार मंदिर हैं, एक मंदिर नहीं टूटा।
गुस्ताखे रसूल की एक ही सजा, सर तन से
देखिए
और बाबियान की
जुदा, सर तन से जुदा।
नहीं देहात चलेगी।
हाजी नवल जी, नवल जी, नवल जी, नवल जी,
देखिए, हमसे प्रमाण मांगे जाते हैं। अयोध्या में करीब सौ से ज्यादा प्रमाण हैं, वहाँ खुदाई में निकले, आप देख लो जाकर के।
एक भी नहीं निकला खुदाई में, ये भी झूठ है।
सुनो पहले, अरे सुन तो लो दादा, पेट में दर्द हो रहा है क्या?
एक मिनट, एक मिनट, हाजिक जी, हाजिक, मुझे वाइंड अप करना है।
तो वहाँ देख लो। बनारस में आप चले जाओ, भगवान शिव के नंदी सामने होते हैं, वहाँ आप आज तक अपमान कर रहे हैं, सामने प्रमाण है। हम कहते हैं शिवलिंग है, हम कह रहे हैं शिवलिंग है,
नंदी कौन सी सन में लगाया ये बता दो, नंदी कौन सी सन में लगाया? अगर आप बता
हाजिक भाई
अरे हम कह रहे हैं शिवलिंग
दो तो मैं मान
अब अपना
है ना।
जाऊंगा।
शांत हो जाइए, सब ये
कौन सी सन में लगाया
अरे तुम हज
सब मत बोलिए आप।
नंदी?
करने जाते हो, कब बना
नंदी
एक मिनट,
वो?
कौन सी सन में लगाया?
एक मिनट, ये
तुम जहाँ हज
वहां
क्या
करने जाते हो कौन से सन
पर नंदी
बदतमीजी कर रहे हैं आप, ये
में बना?
उन्नीस सौ अठारह सौ
क्या बदतमीजी कर रहे हैं आप?
अरे सुनो अमन जी,
पिचासी में नंदी लगाए।
एक मिनट, ऑडियो
अमन जी
आप
बंद, ऑडियो बंद।
सुनो,
नवल, नवल
मंदिर मस्जिद बनी
अरे सुनो
जी एक मिनट, नवल जी
हुई है
सुनो, हमारी बात सुन लो।
एक मिनट, नवल जी एक मिनट,
तेरहवीं सदी में, आप
अरे
नवल जी एक मिनट,
अठारह सौ पिचासी का तस्करा कर रहे हैं।
सुन तो लो भैया, हम पूछ रहे हैं आपको, जहाँ हज करने जा रहे हो कौन सन में बना,
ऑडियो बंद, इसमें ऑडियो। नवल जी एक मिनट, नवल जी एक मिनट, नवल
मैं बताता हूं,
क्या बना?
जी,
वहाँ हम
पहले दिन,
मैं बताता
नवल किशोर दास,
कहते हैं शिवलिंग है, दो प्रमाण।
पहले दिन आदम अलैहिस्सलाम आए उसी दिन
हाजिक खान ये
हम कह रहे हैं वो
बना,
बदतमीजी मत करिए
शिवलिंग है,
आदम
स्टूडियो में बैठकर।
जहाँ आप हज करने जाते हो शिवलिंग है, दो प्रमाण।
अलैहिस्सलाम उतारे गए, बैतुल्लाह उसी दिन बना। हम बता रहे हैं, आप नहीं बता पाएंगे।
वहाँ शिवलिंग है, वहाँ शिवलिंग है,
उससे भी पहले बना,
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट,
वहाँ शिवलिंग है, हम
जब जमीन बनी
एक
कह रहे हैं
तब बना।
मिनट, एक मिनट, नवल जी,
हाँ,
दो प्रमाण।
नवल जी एक मिनट,
आदम अलैहिस्सलाम के आने से भी
जहाँ तुम हज करने जाते हो शिवलिंग है वहाँ।
नवल जी आप इसमें बोलिए, इसमें बोलिए, इसमें इसमें बोलिए। हाजी
जब तुम हमसे प्रमाण मांग रहे हो तुमसे मांग रहे हैं।
हाँ, पहले दिन, पहले दिन, पहले दिन बैतुल्लाह बना, जब आसमान से आदम अलैहिस्सलाम
जहाँ तुम हज करने जाते हो ना, जा वहाँ जाके वहाँ शिवलिंग है हमारा, वो हमारा शिवलिंग है।
नहीं, ये सब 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 नहीं, ये सब।
अमन जी, आज भी आप मथुरा जाएंगे तो जहाँ ईदगाह बना हुआ है नीचे,
वैसे आपकी ना हिम्मत नहीं होनी चाहिए ये हाजिक भाई पूछने की नंदी को उधर क्यों बिठाया, ये बदतमीजी है आपकी, ये बदतमीजी है और यही सहिष्णुता है, यही यही टॉलरेंस है, ये बदतमीजी है।
अठारह सौ पिचासी में रखे नंदी, अठारह सौ पिचासी में मस्जिद बनी है तेरहवीं सदी में, और अठारह, आप गलत बयानी कर रहे, आप झूठ बुलवा रहे।
ये डिबेट में आपने पूछा राम का पैदा हुए, अब आपने पूछा नंदी उधर क्यों बिठाया।
मैं ये कह रहा हूँ अठारह सौ पिचासी में नंदी को नेपाल के राजा ने रखा है, आपको जानकारी नहीं है तो मेरा क्या कसूर है?
आपके बगल में विष्णु जैन बैठे हैं, वो कोर्ट की लड़ाई लड़ रहे हैं, वो अगर ऐसी बात कर देते ना तो अब तक पता नहीं क्या हो जाता।
अठारह सौ पिचासी में नेपाल के
अब आप शांत रहिए।
मैं यही कह रहा हूं, हमने कभी नहीं पूछा और पूछो, हम तो कह रहे हैं आज भी आप ईदगाह के नीचे जाएंगे अमन जी, वो भगवान कृष्ण की पूजा बालूप में आज भी होती है।
राजा ने रखी है नंदी।
आज आप चले जाइए, आज होती है, इसी के ऊपर ईदगाह है। क्यों भाई ईदगाह ऊपर क्या कर रहा है, क्या कर रहा है?
उन्नीस सौ अड़सठ में जिन लोगों ने कंप्रोमाइज किया वो आपसे ज्यादा
कोई कोई गुमराह नहीं किया, ये ढोंग किया आप लोगों ने, दगा किया है, जिहाद की है, इस्लाम तलवार तलवार कंधों पर रख करके लोगों को चोटी काटी इस्लाम किया तुमने।
आप उन लोगों को अपने बुजुर्ग की माननी चाहते, सुप्रीम कोर्ट की माननी चाहते, किसी की मानना नहीं चाहते आप।
विष्णु जैन, बार बार ये सवाल उठता है अयोध्या कोर्ट से तो बाकी चीजें सपोर्ट से बननी चाहिए, वो इंद्रेश कुमार का सुझाव, उस पर एक मेरा सवाल कि कम से कम एक सांप्रदायिक सौहार्द की मिसाल, मिसाल पेश हो। वो रशीदी जी और हाजिक जी के लिए वो एक दूसरी
बात तो आप
दूसरा पक्ष राजी हो तब तो
मस्जिद है, हमारे लिए वो धर्म स्थान है।
मानेंगे उन्नीस सौ अड़सठ की बात ना
विष्णु जैन,
देखिए,
माने।
आ रहा हूं सर, आ रहा हूं।
बात ऐसी है कि ये जितनी जगह हमारी हैं, जो हमारे आराध्य के मुख्य स्थान रहे, हमारी आस्था के और हमारे धर्म के केंद्र रहे हैं, उस पर हम किसी भी एक सिंगल इंच का, not even a inch of land का कोई कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं और उसको हम कोर्ट के माध्यम से, लीगल लड़ाई के माध्यम से लेंगे। इस देश में एक लीगल बगावत शुरू हो चुकी है, जहां जहां हमारे धर्म स्थल तोड़ के मस्जिद बनाई गई है, जहां जहां शिवलिंग पे वजू हो रहा है, जहां जहां कटी हुई मूर्तियां रखी हुई हैं, उन सब की ग्लोरी, उन सब की, आप बीच में कैसे बोल, हर समय आप बोलिए, आप बोलिए, आप बोलिए, आप बोलिए, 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 इनको बोलने दीजिए, इनको बोलने दीजिए।
सब मूर्तियों की तौहीन कर रहे हैं सर, तो मूर्तियों की पावर वे ऐसे लिए भला करें, पावरफुल होती है। आप श्री कृष्ण और भगवान की जिनकी पावर है उसको उसको तोड़ रहे हैं आप, उनकी पावर खत्म कर रहे हैं। एक बादशाह की हुकूमत है, है किसी भगवान की
अगर देखिए, मैंने इनके बीच में
अरे आपको
उसको कब्जा कर
इंटरप्ट नहीं किया,
इतनी चिंता
ले,
जब
होती तो दे
आप कैसी
भी मैं
देते ना
बात
तोड़ी
मंदिर,
बोलता हूँ ये बीच में
किसने?
इतनी चिंता होती तो।
अपना यहाँ पे शुरू कर देते
उनको
हाँ बस एक
हैं, ऐसे थोड़ी ना हो
आप
आपको अपना तुम भी मानने
सकता है,
बीच
तौहीन कर रहे हैं ना
लगे।
में मत बोलिए ना
भगवान को,
ऐसे थोड़ी ना हो सकता है।
हाजिक भाई, हाजिक खान,
भगवानों की तौहीन कर रहे हैं आप। भगवान
तौहीन तो आपने की है, तौहीन
आपको मूर्तियों की इतनी
भगवान
तो आपने की है कि
चिंता होती,
राम की, कृष्ण की, शिव की आपने तोड़वा दिया, अभी अभी लेटेस्ट तोड़वा दिए, अभी सौंदर्यीकरण के नाम पर तमाम शिव तोड़वा दिए आपने।
शिवलिंग पे वजू कर रहे हैं और उसके बाद उसको जांच भी नहीं कराना चाहते। तौहीन तो आपने की है और आप बोलना नहीं चाहते और आप बोलने देना नहीं चाहते क्योंकि आप जानते हैं मैं फैक्ट और फिगर के साथ बोलूं।
बनारस में आवाज नहीं निकली आपके, आज के
देखिए, देखिए, बोलिए, बोलिए, कंटिन्यू,
ये
औरंगजेब ने तोड़ दिए
टेप
ऐसे नहीं होता हाजिक खान,
सैकड़ों शिव शिव
रिकॉर्डर ऑन है,
ऐसे नहीं होता, ऐसे नहीं
मंदिर अभी आज
बोलिए, बोलिए, बोलिए,
होता, रुक जाइए,
के डेवलपमेंट में।
बोलिए,
ऐसे नहीं होता, रुक जाइए, इसमें ऑडियो। हाँ, इसके बाद आपके पास आऊंगा हाजिक भाई।
देखिए, तो मैं सिर्फ मैं एक सिंपल सी बात कह रहा हूं कि जहां जहां हमारे धर्म स्थान तोड़े गए हैं, जहां जहां मूर्तियों का अपमान हुआ है, हमारे आराध्य, हमारे इष्ट का अपमान हुआ है, उन सारी चीजों को कोर्ट के माध्यम से हम रेस्टोर करने का काम करेंगे।
Places of worship act,
Places of worship act already हम कोर्ट के माध्यम से रिडंडेंट कर चुके हैं, रिडंडेंट कर चुके हैं।
hmm
ये पूरे सनातन समाज की बहुत बड़ी जीत है जो इलाहाबाद हाईकोर्ट ने फैसला दिया है और प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को रिडंडेंट करने का काम किया है।
Sajid Rashidi, places of worship act को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट का फैसला क्या बाकी मंदिरों के मामले में भी प्रेसिडेंट होगा, ये डर?
देखिए, डर नहीं, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट जो है, आज के बाद जितनी इस तरह की अपीलें हैं वो सब रद्द कर दी जाएंगी और आगे कोई अपील इस पर ना लगाई जाए।
हम्म
ये सुप्रीम कोर्ट, मैंने मैंने ही कहा, कह रहा हूँ ना, मेरा डर है। मेरा डर क्यों होगा? मुझे तो सामने दिख रहा है कि कोर्ट है, कोर्ट ने बाबरी मस्जिद में भी हमारे लिए फैसला दिया है, सबको पूरी दुनिया देख रही है उसको।
हाँ बोलिए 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 बोलिए,
दूसरी बात ये, अभी नवल किशोर जी ने कहा, बड़ी आपत्तिजनक एक बात कही कि इस्लाम तलवार की जोर से फैला है।
बिल्कुल सत्य है, यही सत्य है।
सुन लो सर, सर सुन लो, अगर देखिए 800 साल मुसलमानों ने हुकूमत की है, एक सत्यता बताता हूं मैं आपको, 800 साल अगर इस्लाम तलवार की जोर से फैलता तो आप बताइए कि क्या कोई हिंदू बचता?
नवल जी बोलने देते हैं, उनके बाद आप बोलिएगा।
डरपोक लोग बन गए, जो लड़ते रहे वो बच गए।
जितने भी बादशाह, सु, सुनो भाई, सुनो भाई, सुनो भाई, भाई भाई वकील साहब सुनो, अरे सुनो मेरे भाई, फिर पाकिस्तान चले गए आप,
कितने हिंदू बचे?
क्यों क्यों नहीं जाएंगे?
नहीं, क्यों क्यों नहीं बात करें, क्यों नहीं
हिंदुस्तान की बात होती नहीं आपसे,
पाकिस्तान हिंदुस्तान
बात करें? यहीं के लोग ने तो
सुनिए आप, फिर
ही था, था।
पाकिस्तान बनाया था।
पाकिस्तान चले गए, फिर दुबई चले गए, फिर सऊदी चले
पाकिस्तान में कैसे हिंदू नहीं बचे?
खत्म हो गए।
गए। अब सुनिए बात,
बांग्लादेश में कैसे नहीं हिंदू बचे?
अरे इधर से उधर
कहां
हाँ
हाँ एक मिनट,
कितने मंदिर बचे वहां पे?
यार सुनो भाई मेरे भाई, सुनो, सच को तो सुन लिया करो।
विष्णु जी, विष्णु जी, अजय जी, आपका कवर फायर नहीं चाहिए। हाँ।
दूसरी बात यह है, देखिए हमें जो है जब हम कोर्ट में हैं तो लड़ाई किस बात की है मेरे भाई?
हम्म।
हम कोर्ट से पहले, अब जैसे शिवलिंग के बारे में कह दिया गया साहब ये शिवलिंग है, वजू हो रही है, थूका जा रहा है फला, अरे कोर्ट का फैसला तो आने दो।
हम्म।
कोर्ट अगर उसको शिवलिंग तय कर देगा तो बात खत्म हो जाएगी।
हम्म।
आपने लिया जांच जांच होने पे स्टे आपने लिया और कहा
लेकिन देख, अरे मेरे, अरे भाई
नहीं, जांच होने पे स्टे लिया ना।
जांच नहीं होनी चाहिए। हम मानते हैं फाउंटेन है तो
तो एक बात, अच्छा एक बात बताइए, हम आपके कहने
जांच हो गई, सब
फाउंटेन रहे और
से कार्रवाई भी ना
काम हो गया,
जांच नहीं होनी चाहिए।
करें?
नहीं नहीं, जांच होने पे स्टे लिया
नहीं,
ये स्टे आपने लिया
ना।
आप मुझे बताइए कार्रवाई भी ना करें?
चलिए,
19 मई को, ये स्टे आपने लिया 19 मई को सुप्रीम कोर्ट से कि जांच नहीं होनी चाहिए शिवलिंग की।
ये तो हमारा ये हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है भाई। हम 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 मुकदमा हार जाएं,
शिवलिंग है कि फाउंटेन है उसकी जांच नहीं होनी चाहिए। जांच के ऑर्डर हमने लिए थे कोर्ट से 12 मई को और 19 मई को स्टे इन्होंने लिया और कहा जांच नहीं होनी चाहिए।
नहीं जानबूझ के केस हार जाएं, जानबूझ के हम,
आने वाले कल में देश में अफरा तफरी की तरफ ले जा रहे हैं, आने वाले कल फिर
नहीं नहीं नहीं,
ये आप
उसको खाल के फेंक।
अपने
धमकी दे रहे हैं क्या?
धमकी नहीं है, मैं कह रहा हूँ देश में संविधान ने फैसला कर दिया, उसको संविधान से
सेंटेंस से पीछे मत जाइए। आपने बोला आगे देख लेंगे।
नहीं, आप क्या कह रही हैं? आप तो धमकी दे रहे हैं, आप तो धमकी दे रहे हैं, तो आज बन जाएगा, आगे का आगे देखा जाएगा।
फैसला, कोई धमकी नहीं है। देश में भाईचारे का कत्ल कर रहे हो।
चलिए आप चल ले लीजिए, दस सेकंड लीजिए, दस सेकंड लीजिएगा।
मैं इन ब, इन बच्चों के सामने एक शेर पढ़ना चाहता हूं। कहीं मंदिर बना बैठे, कहीं मस्जिद बना बैठे।
बना नहीं बैठे सर, जनस्थान बना नहीं बैठे, ऐसे मत बोलिए, बना बैठे हैं।
सुन लो, सुन लो मेरे भाई, सुन, अरे सुन लो, सुन लो, बीच में मत बोला करो।
मस्जिद बनती होगी ऐसे, मंदिर ऐसे नहीं बनते। बोलिए।
कहीं मंदिर बना बैठे, कहीं मस्जिद बना बैठे, हमसे तो अच्छे ये परिंदे हैं, कभी मंदिर पे जा बैठे, कभी मस्जिद पे जा बैठे।
हम्म
इंसान लड़ रहा है, इंसान लड़ रहा है, मंदिर खाली पड़े हैं, मस्जिद खाली पड़ी है, लेकिन लड़ रहे हैं हम मंदिर मस्जिद के लिए।
हम्म हम्म तो खाली पड़ी है तो खाली कर दीजिए फिर,
क्या शेर है?
खाली पड़ी है तो खाली कर दीजिए फिर,
शिवलिंग में वजू होता रहे और यहाँ
आप भी खाली कर दिए मंदिरों को।
विवाद ही खत्म हो
हजारों मंदिर ऐसे
इंसानियत की बात होती
जाएगा।
हैं जहां कोई जाता ही नहीं,
रहे। सुप्रीम कोर्ट में
चलिए
हजारों मंदिर ऐसे हैं जहां कोई नहीं जाता, कर दो खाली आप भी।
एप्लीकेशन दी जाए कि वहीं पे वजू करने दिया जाए, वहीं पे टॉयलेट की व्यवस्था की जाए और यहाँ पे कसीदे पढ़े जाए, बड़े बड़े शेर पढ़े जाए।
चलिए।
बहुत।
खड़गे फड़गे का नाम नहीं जानता है, अभी नाम बोले हैं तो हम सुने हैं। खड़गे फड़गे खड़गे फड़गे।
किताबें उनको दी जाएं ताकि उनको पता चले कि देश में कौन कौन सी पार्टियों के अध्यक्ष कौन कौन।
इतनी बड़ी शक्ति से लड़े हो तो संगठित होकर के और ट्रांसपेरेंट तरीके से ही सब लोगों को एक्ट करना चाहिए।
नीतीश कुमार प्राइम मिनिस्टर बनेंगे और सब कोई नीतीश कुमार को जानता है।
ये नीतीश कुमार जी इस गठबंधन के निर्माता हैं, मैं बहुत जिम्मेदारी से कहना चाहूँ।
गले भी मिले हैं, दिलों भी मिले हैं, एजेंडा भी साफ है, देश को बचाना है।
कहीं किसी की कोई नाराजगी नहीं है।
और अब बात करेंगे इंडी गठबंधन की। मतलब इंडी गठबंधन भले ही पर्दे के सामने एकजुटता के कितने भी दावे करे, लेकिन पर्दे के पीछे क्या इंडी अलायंस में सिर्फ फुटव्वल और झगड़ा चल रहा है? इस बात का अंदाजा आपको एक नए बयान से मिल जाएगा। मध्य प्रदेश चुनावों के वक्त एक बयान आया था, याद है आपको? अखिलेश व खिलेश, जब मजाक उड़ाया गया था अखिलेश यादव का, जिसके बाद इंडी गठबंधन में एकजुटता की पोल खुल गई थी। और अब 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले इंडी गठबंधन में गृह युद्ध शुरू करने वाला एक और बयान सामने आ गया है।
सवाल यह कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के करीबी नेता गोपाल मंडल क्या वाकई कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को नहीं जानते? वो कह रहे हैं कौन खड़गे वड़गे, अखिलेश वखिलेश के बाद खड़गे वड़गे। इसलिए उन्होंने कहा कि वो नहीं जानते हैं कि खड़गे वड़गे कौन है, या फिर ये इंडी गठबंधन में कांग्रेस और जेडीयू के बीच राजनीतिक हाथापाई के नए संकेत हैं। जेडीयू के एक नेता कह रहे हैं कि खड़गे वड़गे कौन है, वो नहीं जानते।
पब्लिक नहीं मानेगी। खड़गे फड़गे का नाम नहीं जानता है। अभी नाम बोले हैं तो हम सुने हैं, जानबो नहीं करते थे कांग्रेस का वो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं खड़गे जी, तो आप बोले तो हम जान गए। तो उनको कोई नहीं जानता है, बड़े मुख्य मुख्य लोग जानते होंगे, आम पब्लिक नहीं जानता है। आम पब्लिक नीतीश कुमार को जानता है। नीतीश कुमार प्राइम मिनिस्टर बनेंगे और सब कोई नीतीश कुमार को जानता है।
वो भी एक जनप्रतिनिधि है, हो सकता है उनका जनरल नॉलेज कमजोर हो, तो कुछ किताबें उनको दी जाए ताकि उनको पता चले कि देश में कौन-कौन सी पार्टियों के अध्यक्ष कौन-कौन।
जेडीयू के राष्ट्रीय महासचिव केसी त्यागी ने भी खड़गे को इंडी गठबंधन का चेहरा बनाए जाने पर नाराजगी जता दी है। कांग्रेस जेडीयू को अकेले चुनाव लड़ने का चैलेंज दे रही है। इसके अलावा दिल्ली में इंडी गठबंधन की चौथी बैठक के बाद नीतीश कुमार भी नाराज बताए जा रहे हैं, क्योंकि ममता बनर्जी ने पीएम फेस के लिए कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम आगे कर दिया। इसके बाद से ही नीतीश कुमार बेहद नाराज बताए जा रहे थे। जेडीयू की इसी नाराजगी इसी बात से है कि जब मुंबई की मीटिंग में प्रस्ताव पास हुआ था कि गठबंधन का कोई चेहरा नहीं होगा और सब लोग मिलकर चुनाव लड़ेंगे, तो ममता बनर्जी ने जिस तरह से खड़गे का नाम आगे किया, ये कलेक्टिव डिसीजन लेने के फैसले का उल्लंघन है। जेडीयू भी कहती है कि इंडी गठबंधन के निर्माता नीतीश कुमार है, लेकिन इंडी के निर्माता को जिस तरह गठबंधन में तवज्जो नहीं मिली, उससे नीतीश नाराज हो गए। सूत्र बता रहे हैं कि नीतीश कुमार की नाराजगी की खबरों के बाद राहुल गांधी ने नीतीश को फोन किया, उनकी नाराजगी दूर करने की कोशिश की, लेकिन नीतीश की नाराजगी दूर हुई या नहीं, ये बात आप नीतीश कुमार के विधायक के बयान से समझ सकते हैं।